देश भर में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है लगतार सड़कों पर लोग उतर रहे हैं एक भीड इखटा हुई है सड़कों पर जो लगतार इस कानून का विरोध कर रहे हैं लेकिन इस बीच तस्वीर हम आपको ये भी दिखा रहे हैं कि सचाई देखिए इस भीड की क्या है ये लोग कहां से आए हैं जिने ये तक नहीं पता वो प्रदर्शन किस लिए कर रहे हैं CAA होता क्या है CBA होता क्या है NRC होता क्या है इने मालूम तक नहीं है फिर भी ये वरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो फिर सवाल ये उठना लाजमी हो जाता है कि आखिरकार इने कौन भड़का आ रहा है कौन इने सडक तक लेकर आ रहा है धारा 144 जो है वो उत्तर प्रदेश में लागू है उसके बावजूद हिंसक प्रदर्शन देखने को मिल रहा है ठाकुर गंच की बात कर ले परवरतन चौक पर बात कर ले बवाल मचा हुआ है यहाँ पुलिस और प्रदर्शन कारियों में जड़प हुई है गौर तलब है कि लखनाओ में नागरिक्ता कानून के खलाफ प्रदर्शन में हिंसक रूप अक्तियार कर लिया प्रदर्शन कारियों यहाँ प्लिस पर पत्थराव किया और नारे बाजी की इस दौरान प्रदर्शन कारियों पर लाठी चार्ज यहाँ पर किया गया है वही नागरिक्ता कानून को लेकर प्रदर्शन कारी हिंसक प्रदर्शन पर उतर आए हैं यह देखिए 6 अलग-अलग तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं यह यूपी के अलग-अलग जिलों की तस् धारा 144 लागू होने के बावजूद देखिए कि यूपी के अलग-अलग इलाकों में किस तरीके से प्रदर्शन किये गये हैं कहीं प्राइवेट वेकल को निशाना बनाया गया है कहीं रोडवेस की बसे को निशाना बनाया गया है मीडिया पर किस तरीके से हमला किया गया ह लख्रहों की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पत्थरबाजी में पुलिस की गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा है प्राइवेट वेकल्स को भी नुकसान पहुंचा है और रोडवेज की बसेस को पकड़ कर उसमें आग लगाई जा रही है प्रदैर्शन कारियों पर किस तरीके से पुलिस को देखे बलका प्रयोक करना पड़ रहा है अब आप अगर पत्थर बाजी करेंगे तो पुलिस के पास क्या बचता है रास्ता उसके बाद कहा जाता है कि पुलिस जो है वो दमनकारी और ये पुलिस जो है वो अपरादियों की तरह treatment करती है लोगों के साथ ये जो लोग थे वो शांती से विरोध प्रदेशन कर रहे थे अगर आप शांती से विरोध प्रदेशन कर रहे हैं तो सड़कों पर इतने पत्थर कहां से आ जाते हैं क्या अमूमन जब आप यूपी की सड़कों पर चलते है हैं लगनuw की सड़कों पर चलते हैं तो अमूमन क्या है आपको इतनी पथर देखने को मिलते हैं रोड़ पे तो यह पत्थर कहां से आ रहे हैं क्या आप अपने घरों से पथर लेकर निकलर रहे हैं और कहले कि हम शांतिपून तरीकस से वरोद करने के लिए हम उत्रे हैं फिर ये फटर आपके हाथों में के हैं ये पुलिस वालों पर जो पत्थर चला रहा है ये पत्थर चलाने वाले पther बाज कौण है ये सवाल जरूर उठेंगे सडकों पर बी.जी.पी दे座िये मैं आधिकारी पुलिस के जो है वो खुद जो एक तरह से लोग कह रहे हैं कि हम इस कानून के खिलाफ हैं वो अपनी बात आराम से भी कह सकते हैं बिना हिंसक हुए कह सकते हैं बिना अग्र रूप अक्तियार किये कह सकते हैं लेकिन इस तरह की हिंसा की हमारे लोग कंतर में कोई जगा नहीं है आप अगर CAA के खिलाफ सर अगर लेंगे और फिर कहेंगे कि सरकार कानून में बदलाव करें तो शायद आपकी सुनी नहीं जाएगी इसलिए बातों को समझ ये इसके भीतर तक जाईए कि पहले ये कानून कहता क्या है सिटीजन सिप अमेंडमेंट अक्ट जो है उसमें क्या बाते कही गई है आपके जाएगा क्योंकि बारबार ये अपील की जारी है कि CAA वो किसी भी तरह से नागर्टा खीनने का कानून नहीं है जी हां ये नाग्रीकता देने का कानून है ये उन शरनार्तियों के लिए जो भारत में आके शरन मांग कर रह रहे हैं उन्हें ये नागरिकता देगा वो भारत के नागरिक हो जाएंगे उनको वो तमाम अधिकार मिलेंगे जो भारत के नागरिकों को मिलता है तो फिर ये विरोध क्यों क्यों विरोध हो रहा है अगर ये आप इस भीड में मौझूद लोगों से पूछे तो ज्यादा तर लोग यकीन मानिए ज्यादा तर लोग जो है वो बता नहीं पा रहे हैं कि वो क्यों विरोध कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो सड़कों पर मौजूद है तो सवाल खड़ा होता है कि आखर इसके पीछे कौन है कौन है जो घ्रीड को उत्सा रहा है कौन है जो लोगों को सड़कों पर ला रहा है कौन है जिसे जनता के फिक्र नहीं है और ऐसे जनता को सामने करके ढाल बनाके कौन इसके पीछे साजिश रच रहा है और इसा हालात को देखते हुए लखनौ के सस्पी से हमारे सहयोगी ने बात चीत की है क्या कुछ कहना है सस्पी साब का आई आपको सुनवाते है लखनौ में जिस तरह से सस्पी और डिजीपी ने खुद समाली हमारे साथ अच्छी सी धाराएं लें रांजगोंती चेत्रों चाहिए पस्सिम चेत्रों चाहिए पूरव तीनों को कंट्रोल कर लियागी पूरी तरह से ज्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता हूं उनको गिरफतार किया बड़ी हिकमत अम्ली से फोर्स ने जो है स्थिति को टैकल किया और जिससाब और जिससाब से लखनों सस्पी ने कमाल समाली यहां पर आप देख सकते कि इस तरह से सबसे आदा संख्छा हजरें इलाके में मवजूद है क्योंकि यहां पर पास में हैं जो सच्वाले है और देखा जातों पास पर लोग भवान है मुखमंत्री अवासे महां से मात्रे पांसो की मीटर पर दूरी पहर है इस वज़े से यहां पर कमाल समाजी है लखनों सस्पी का कहना है कि जीससाब से महाल बिगड़ा था उसको कंट्रोल कर दिया गया है और सब चार तरब से ब्योस्ता का लखनों को संदेश पर हो जाए गया कि ब्योस्ता सबसे से टाइम है बीडियो टेलिस मिश्चा के साथ है और 90 वियरू चतरवे दिलखनों